नागपुर क्राइम ब्रांच ने प्रतिबंधित नायलॉन मांझा की बिक्री करने वाले छात्रों को पकड़ा है। उससे पैंतीस हजार को नायलॉन मांझा बरामद किया गया है। आरोपी लोकेश देवीदास बारापात्रे जो गोलीबार चौक से है। मकर संक्रांति के पर्व को देखते हुए एक तरफ जहां नायलॉन मांझे पर प्रतिबंध और दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है, बावजूद इसके नायलॉन मांझा की बिक्री करने के मामले धड़ल्ले से सामने आ रहे हैं। सोमवार को शहर के गोलीबार चौक पर एक छात्र के पास से नायलॉन मांझा बरामद किया गया। गोलीबार चौक निवासी लोकेश बीसीए का छात्र है। उसके पिताजी निजी फर्म में काम करते हैं। लोकेश खुद के लिए कॉफी शॉप खोलना चाहता था। इसके लिए उसे पैसों की जरूरत थी। उसने तीन दिन पहले एक स्थानीय व्यापारी के माध्यम से नायलॉन मांझा की अट्ठावन चक्री खरीदी। इसकी क्राइम ब्रांच के यूनिट तीन को भनक लग गई। सोमवार की दोपहर लोकेश के घर पर छापा मारकर नायलॉन मांझा बरामद कर लिया। उसके खिलाफ पर्यावरण संरक्षण अधिनियम तथा धारा 188 के तहत मामला दर्ज किया गया है। बताते चले कि यूनिट तीन के दिनों में नायलॉन मांझा पर दूसरी कार्रवाई है। VKBNews भी नागरिकों से अपील करता है कि नायलॉन मांझे से होने वाली दुर्घटना के मद्देनजर इस बार नायलॉन का बहिष्कार करे और कोई अगर नायलॉन का इस्तेमाल कर रहा है उसकी जानकारी नजदीकी पुलिस विभाग को अवश्य दे।